हेलो बच्चों, सभी को मेरा नमस्कार। आज क्लास नाइन्थ का एक टॉपिक है factors of polynomial by remainder theorem, शेषफल प्रमेय से गुणनखंड। देखिए, Remainder Theorem यानी शेषफल प्रमेय जिसको कहते हैं, इसके बारे में हम बता चुके हैं, ठीक है, कि कैसे हम किसी पॉलिनॉमियल को, किसी बहुपद को भाग करते हैं, डिवाइड करते हैं, तो कैसे रिमाइंडर निकालते हैं। इसका पहली जो एक्सरसाइज थी वो हमने बताई थी। एक उसमें गलती हो गई है, उसको पहले करेक्शन कर दें। उसमें हमने कहा था कि 2.4 जो अगली एक्सरसाइज है वो सिलेबस में नहीं है, गलती से बोल गए थे। 2.4 ही डिस्कस करने जा रहे हैं, वो सिलेबस में है, उसकी चिंता न करिएगा, ठीक है। हम डायरेक्ट क्वेश्चन पे हम बात करने जा रहे हैं। 2.4 का पहला क्वेश्चन देखिएगा, कोई मेथड नहीं है, कोई सिस्टम नहीं है, बस डायरेक्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्योंकि पहली एक्सरसाइज आप पढ़ चुके हैं और उसमें काफ़ी कुछ कंसेप्ट बताया जा चुका है। इसमें बताया गया है कि बताइए कि निम्नलिखित बहुपदों में से किस बहुपद का गुणनखंड x प्लस वन है। Determine which of the following polynomial has x plus one as a factor. देखिए, हमने बताया था कि जैसे सेवन है और मैं आपसे कहूं कि सेवन का एक फैक्टर टू है कि नहीं है, तो आप क्या करेंगे, इसको टू से सिंपली डिवाइड कर दीजिए और टू थ्री जा सिक्स। अगर ये जो रिमाइंडर बचा है ना, शेषफल, अगर ये जीरो बच जाता है तब तो ये फैक्टर है, और अगर जीरो नहीं होता है तो ये फैक्टर नहीं है। जैसे मान लिया सिक्स को अगर मैं डिवाइड करता, यहाँ पर सेवन की जगह यहाँ सिक्स लिखा होता, यहाँ पर मान लिया सेवन ना होता, यहाँ सिक्स लिखा होता और मैंने सिक्स को डिवाइड किया होता तो यहाँ रिमाइंडर जीरो आ जाता, तब मैं कहता ये फैक्टर है, इसका, इसका गुणनखंड है। तो उसके लिए सिंपली करना क्या है, डिवाइड करना है और डिवाइड करके रिमाइंडर निकालना है। डिवाइड करने का तरीका हमने बताया था कि एक तो भाई सिंपली डिवाइड करो, मैं अलजेब्रा की बात कर रहा हूं, बीजगणित की बात कर रहा हूं, या हमने कहा था जिससे डिवाइड कर रहे हो वहां उसको जीरो करो, उससे एक्स की वैल्यू निकालो और उससे रिमाइंडर निकालो। देखिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसका पहला पार्ट देखते हैं। देखिए इसमें जो पॉलिनॉमियल लिखा है p x is equal to, इसका नाम दे दीजिए p x is equal to, इसका नाम कुछ भी आप दे सकते हैं, x cube plus x square, x cube plus x square plus x plus one, ये आपका पहला पॉलिनॉमियल है। और कह ये रहे हैं कि बताओ ये x प्लस वन से डिवाइड हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। तो हमने क्या कहा था कि आप यहां ऐसा करिए कि पुट कर दो, पुटिंग x प्लस वन बराबर जीरो, x प्लस वन बराबर जीरो रखने पर, हिंदी वाले पुटिंग नहीं लिखेंगे, आप रखने पर लिख देंगे, रखने पर।
ठीक है, तो x की वैल्यू क्या आएगी, माइनस वन। कहां रख दें, पहले एक्सप्रेशन में इन वन, वन में रख देते हैं, इसमें रखने की कोशिश करते हैं। देखो ध्यान से, जब हम यहां माइनस वन रखेंगे तो ये हो जाएगा p माइनस वन, यहां क्या आएगा, माइनस वन का क्यूब प्लस माइनस वन का square plus minus one plus one. आपको याद हो, इसकी पहली एक्सरसाइज को देख लीजिएगा, उसका वीडियो आपने पढ़ भी लिया होगा कि ये कब रखते थे, जब हमको शेषफल निकालना होता था, रिमाइंडर निकालना होता था। तो ये आएगा minus one plus one minus one plus one, zero आ गया। तो आप कहेंगे कि as remainder is zero, as remainder is zero, remainder is equal to zero. Remainder बोले तो शेषफल, तो आप कहेंगे शेषफल जीरो है, अतः x plus one is the, so x plus one is the factor of P x, factor of P x, यानी आप लिखेंगे अतः x plus one P x का गुणनखंड है, गुणनखंड है, हिंदी में ऐसा लिखा जाएगा। अभी बार बार नहीं लिखेंगे, नहीं है तो नॉट फैक्टर, नहीं है, ठीक है। ये रिमाइंडर निकालने का तरीका था। अब सेकेंड पार्ट देखिए, सभी में चेक करके देखते हैं कि किसका ये फैक्टर है और किसका ये फैक्टर नहीं है। तो ये सेकेंड पार्ट होगा, यहां वैल्यू रखी जाएगी। देखिए सेकेंड पार्ट में जो px की वैल्यू है वो है x power four plus x cube, x power four plus x cube plus x square plus x plus one plus x square plus x plus one. ये एक्सप्रेशन वन है, ये पहला बहुपद है, इक्वेशन वन, इक्वेशन नहीं कहेंगे इसको। अब आपने x को माइनस वन फिर रखना है तो ये क्या हो जाएगा, p minus one is equal to minus one to power four plus minus one to power three plus minus one to power two plus minus one plus one. तो ये क्या आएगा, one minus one plus one minus one plus one, one one cut गया, वन वन कट गया, वैल्यू क्या आ गई वन। तो ये क्या निकला, ये निकला रिमाइंडर, ठीक है, वन ही तो निकलेगा, वन आएगा, ये माइनस वन आएगा, कट जाएगा, ये वन आएगा, माइनस वन आएगा, कट जाएगा, वन बचेगा। तो अब ये क्या निकला है, ये रिमाइंडर हो गया, remainder is equal to zero, यानी शेषफल क्या है, sorry remainder is equal to one is not equal to zero, यानी आप कहेंगे कि शेषफल जो है वो क्या है वन, ये जीरो के बराबर नहीं है, so x plus one is, यहां लिखा जाएगा नॉट फैक्टर, ये गुणनखंड नहीं है लिख देंगे, क्योंकि हमने क्या कहा, अगर शेषफल जीरो आएगा तो रिमाइंडर, तो वो शेष गुणनखंड होगा, अगर जीरो नहीं आएगा तो उसका फैक्टर नहीं होगा, ठीक है। थर्ड पार्ट अपने आप करिए, फोर्थ पार्ट थोड़ा सा लेंदी है इसलिए मैं बता देता हूं। थर्ड पार्ट में वैल्यू अपने आप रखिएगा, फोर्थ पार्ट देखिएगा, बस x की जगह माइनस वन रखना है, इसमें सबको चेक करना है। क्वेश्चन सेम है इसलिए हम बार बार उसको वही लिख रहे हैं। देखिए ये है आपका fourth part, x cube minus x square, x cube minus x square minus two plus root two into x plus root two plus root two. आपने x को क्या रखा, माइनस वन रख दो यहां पर, तो p minus one क्या निकलेगा, आएगा minus one to power three minus minus one to power two minus two plus root two, ये आएगा minus one plus root two. इसको खोलेंगे तो आएगा माइनस वन, देखो ये प्लस हो जाएगा लेकिन ऑलरेडी माइनस लगा है तो माइनस वन, ये देखिए माइनस वन है, ये माइनस इसको प्लस कर देगा तो ब्रैकेट खुलेगा तो आएगा प्लस का टू प्लस का रूट टू प्लस का रूट टू। देखो minus one minus one minus two minus two plus two cut जाएगा तो ये आएगा टू रूट टू, और ये जीरो के बराबर नहीं है। फिर वही लिख देंगे कि as remainder is not equal to zero, क्योंकि शेषफल जीरो नहीं है अतः यह इसका फैक्टर नहीं होगा। तो ये आपका 2.4 का पहला क्वेश्चन हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, कहते हैं फैक्टर थ्योरम करके बताइए कि यहां पर px और gx दो लिखे हैं और बताना है ये इसका गुणनखंड है या नहीं है। दो पॉलिनोमियल है px और gx। देखिए पहले क्वेश्चन समझ लीजिएगा फिर हम बताते हैं। ये आपने लिख लिया होगा इसलिए इसको रब कर देते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, ये कॉफ़ी है और गला सूख जाता है इसलिए लेता हूँ, ऑनलाइन ही आपको मैं सर दे रहा हूँ। ओके देखिए, थैंक यू। देखिए कह क्या रहा है आपका, जरा ध्यान से समझिएगा। सेकेंड क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट, एक तो px लिखा हुआ है, लिखा है two x cube plus x square, two x cube plus x square minus two x minus one, minus two x minus one. ये पहला एक्सप्रेशन है, पहला बहुपद है। और एक जी एक्स लिखा हुआ है x प्लस वन। आपसे कह रहा है कि बताओ जी एक्स जो है वो इसका फैक्टर है कि नहीं है, जी एक्स इसका गुणनखंड है कि नहीं है। क्या तरीका होता है कि भाई सिंपली इसको डिवाइड करो, इसको भाग करो, और अगर शेषफल जीरो आता है तो फैक्टर है और नहीं आता तो नहीं है। तो रिमाइंडर निकालना है शेषफल, तरीका क्या होता है, तो हमने कहा था डिवाइड मत करो, आप x प्लस वन को जीरो कर दो। क्या कर देंगे, putting x plus one बराबर जीरो, यानी x प्लस वन बराबर जीरो रखने पर x की वैल्यू क्या आएगी, माइनस वन। कहां पर रखेंगे, इन फर्स्ट एक्सप्रेशन में रख देते हैं, यहां रख देते हैं, रखो जरा, तो ये क्या हो जाएगा, p minus one is equal to two into minus one to power three plus minus one to power two minus two into minus one minus one. अब देखो एल्जेब्रा का प्लस माइनस आपको आना चाहिए, ठीक है। देखो minus one to power three minus होगा तो ये माइनस टू आएगा, ये प्लस वन आएगा, ये प्लस टू आएगा, ये माइनस वन आएगा। देखो प्लस टू माइनस टू कट जाएगा, प्लस माइनस कट जाएगा, जीरो आ गया। ये क्या देता है आपको, ये देता है रिमाइंडर, ये देता है शेषफल। आप लिखेंगे as remainder is equal to zero. Remainder क्या आया है, जीरो आया है, यानी कि आप क्या कहेंगे कि शेषफल जो है आपका वो जीरो है। So x G x is the factor of, so G x is the factor of P x, factor of P x. अतः जो जी एक्स है वो पी एक्स का गुणनखंड है, गुणनखंड है, है या नहीं है, दो चीजें लिखनी है, है ये, क्योंकि रिमाइंडर जीरो आ गया है। ये चेक करना है आपको हर क्वेश्चन में। इसमें तीन चार पार्ट है, इससे तीन पार्ट है, हम तीनों पार्ट बता देते हैं। देखिए सेकेंड पार्ट देखिए क्या होगा। देखिए कैलकुलेशन है, मेथड्स हैं, कोई टफनेस नहीं है कि बहुत टफ है ये, लेकिन थोड़ा सा दिमाग तो खैर लगाना ही पड़ेगा, मैथमेटिक्स है, इसका नाम ही दिया गया है मैथमेटिक, जो मस्तक पे टिक लगा दी, तो मस्तक पे जो टिक लगाने की ताकत रखती है उसके लिए मस्तक तो लगाना पड़ेगा आपको। देखो सेकंड पार्ट क्या कह रहा है, पी एक्स लिखा है x cube plus three x square, x cube plus three x square plus three x plus one plus three x plus one, ये पहला एक्सप्रेशन है, और जिससे डिवाइड करना है वो एक्स प्लस टू है। जी एक्स से डिवाइड करना है एक्स प्लस टू। क्या तरीका बताया कि भाई डिवाइड करने के लिए रिमाइंडर निकालना है, शेषफल निकालना है, तो क्या करना पड़ेगा, आप जीरो पुट करेंगे, वही लैंग्वेज पूरी वाली पुरानी वाली, पुटिंग एक्स प्लस टू बराबर जीरो, यानी x is equal to minus two, Hindi में लिखेंगे एक्स प्लस टू बराबर जीरो रखने पर इन वन, जरा वन में रखो तो यहाँ आएगा p minus two is equal to minus two की power three plus three into minus two की power two plus three into minus two plus one. खोलेंगे क्या आएगा, माइनस का एट आएगा, प्लस का चार तीन बारह, प्लस का ट्वेल्व आएगा, माइनस का सिक्स आएगा, प्लस का वन आएगा, प्लस बारह और प्लस वन प्लस तेरह और माइनस आठ से चौदह, ये आ गया माइनस वन। और माइनस वन जो है वो जीरो के बराबर नहीं है, ये क्या देता है? ये शेषफल देता है, रिमाइंडर देता है, और रिमाइंडर जीरो नहीं आया है। आप लिखेंगे as remainder is not equal to zero, remainder is not equal to zero, चूंकि ये होता है शेषफल is not equal to zero, तो अतः g x is not the factor of, यहां क्या लिखा, not the factor of P x, ये फैक्टर गुणनखंड नहीं है। बस हो गया, यही लैंग्वेज बनानी है, है या नहीं है। ये आपका हो गया सेकेंड पार्ट। थर्ड पार्ट अपने आप करिए, उसमें भी एक्स प्लस वन से जीरो करना है, अपने आप करिएगा। थर्ड क्वेश्चन देखिए, अब ये नहीं कहना भाई एक एक पार्ट आप बताते जा रहे हो, हम अपने आप कैसे करें, कर लीजिए, कुछ तो करना पड़ेगा आपको, हर क्वेश्चन डिस्कस नहीं कर रहे हैं हम। देखिए हम आपको सोल्यूशन नहीं प्रोवाइड कर रहे हैं, हम आपको नॉलेज प्रोवाइड कर रहे हैं। आपको इसका नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि एक बड़ी जो ट्रेडिशन इस समय ऑनलाइन की चल रही है, गूगल की चल रही है, जब किसी बच्चे के सामने कोई क्वेश्चन सोच सोचो वाले कोई क्वेश्चन आया, मैंने सोचना शुरू किया तो कहता साहब गूगल में लिखा हुआ है। प्रॉब्लम है, हर प्रॉब्लम में अगर आप दिमाग गूगल में लगाओगे तो आप 90% तो दिमाग गूगल में लगा रहे हो, 10% अपना अप्लाई कर रहे हो। एग्जाम में तो आपको अपना दिमाग अप्लाई करना पड़ेगा, इसलिए अपने आप क्वेश्चन लगाइए। देखो थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है, बहुत ध्यान से समझिएगा, लैंग्वेज क्वेश्चन की क्वेश्चन आप पढ़ चुके हैं। थर्ड कह रहा है कि find the value of k if x minus one is a factor of P x. देखो बहुत सारे केसेस लिखे हुए हैं। पहला केस देखिए क्या कह रहा है, यहां पी एक्स लिखा हुआ है x cube x square plus x plus k, x square plus x plus k, ये पहला एक्सप्रेशन लिखा हुआ है, ठीक है। और कह रहे हैं कि x माइनस वन इसका फैक्टर है, गुणनखंड है, प्रूफ नहीं करना, सिद्ध नहीं करना। उन्होंने कहा x माइनस वन इसका फैक्टर है, तो आप लिखेंगे एज x माइनस वन, नहीं एज ना लिखिए, पुटिंग हिंदी में रखने पर, putting x minus one is equal to zero, यानी x is equal to one in one. तो जब इसमें यहां वन रखेंगे तो ये बन जाएगा पी वन, तो ये आएगा वन का स्क्वायर प्लस वन प्लस के। तो ये आपको देता क्या है, आप कहेंगे ये शेषफल देता है, रिमाइंडर देता है, और आपसे कह रहा है कि भाई x माइनस वन इसका फैक्टर है, तो इसकी वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी, जीरो, क्योंकि फैक्टर होने की वजह से, गुणनखंड होने की वजह से रिमाइंडर जीरो हो जाता है। तो ये क्या आएगा, वन प्लस वन प्लस के, तो के की वैल्यू क्या आएगी, माइनस का टू। बस method is the same in all the question, सब में क्वेश्चन सेम मेथड लगेगा। इसके बाद सेकेंड पार्ट देखिए क्या कह रहा है, इसका जो सेकेंड पार्ट है, क्योंकि ये सबका फैक्टर है इसलिए यही रखना है सब में, इसलिए उसको अलग अलग करने की कोई जरूरत नहीं है।
वीडियो को रोक करके, बुक को खोल करके, क्वेश्चन अपने आप लगा करके, आंसर निकाल करके, फिर वीडियो को चला करके, आंसर मैच करके अपने आप को चेक करो कि at which level you are. ये नहीं स्टेप बाय स्टेप लिखते जा रहे हो, नोट्स बनाते जा रहे हैं, टीचर से चेक कराते जा रहे हैं, ऐसा नहीं चलता है। देखिए क्या कह रहा है, two x square p x लिखा है two x square plus k x plus root two plus k x plus root two, ये एक्सप्रेशन लिखा हुआ है। और कह रहे भी एक्स माइनस वन इसका एक फैक्टर है, गुणनखंड है, मैंने इसको जीरो रख दिया तो वैल्यू क्या आएगी यहां पर, अब वैल्यू निकालिए यहां पर, यहां जीरो आप रखेंगे तो ये क्या बन जाएगा, P one is equal to two into one का square plus k into one plus root two. देखिए ध्यान से, स्टेप्स कोई मिस नहीं करेंगे आप, स्टेप्स अभी शो करना पड़ेगा। ये आपका जीरो हो जाएगा, ये आएगा two plus k plus root two, तो जो के की वैल्यू निकलेगी वो निकलेगी minus two plus root two. ये आपका सेकेंड पार्ट बता रहा है। थर्ड पार्ट देखिए क्या कह रहा है। थर्ड पार्ट में क्योंकि यही चेंज हो रहा है इसलिए बार बार मैं रब नहीं कर रहा हूं, ये तो रब करना पड़ेगा, ये चेंज है थोड़ा बहुत, चूंकि वही लिखना पड़ता है इसलिए नहीं कर रहा हूं। थर्ड पार्ट देखिए क्या कह रहा है। थर्ड पार्ट में पी एक्स लिखा हुआ है k x square, k x square minus root two x plus one, root two x plus one, ये पहला एक्सप्रेशन है, समीकरण नहीं कहेंगे, बहुपद कह सकते हैं। वन रखो तो यहां हो जाएगा P one is equal to k into one का square minus root two into one plus one, ये जीरो हो गया, ये आ गया k minus root two plus one, तो के की वैल्यू क्या आएगी, रूट टू माइनस वन, ये के यहां पर निकलेगा। ये आपका थर्ड पार्ट हो गया। <clears throat> फोर्थ पार्ट देखिए, फोर्थ पार्ट क्या कह रहा है, यहां जो पी एक्स लिखा हुआ है, फोर्थ पार्ट पी एक्स लिखा हुआ है k x square, k x square minus three x plus k, ये पहला एक्सप्रेशन है। आपने एक्स प्लस एक्स <clears throat> को वन रख दिया तो ये क्या हो जाएगा, P one is equal to k into one का square minus three into one plus k, ये जीरो हो जाएगा, ये आएगा k minus three plus k, ये टू के आएगा, तो ये हो जाएगा two k minus three is equal to zero, k की वैल्यू आएगी थ्री बाई टू।
इस प्रकार से चूंकि ये फैक्टर था, गुणनखंड था, ऐसा दिया हुआ था, हमें सिद्ध नहीं करना था, हमको प्रूफ नहीं करना था, इसलिए हमने डायरेक्ट उसको जीरो कर दिया। ठीक है, अब फोर्थ क्वेश्चन देखिए, फोर्थ क्वेश्चन और फिफ्थ क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन को हम बहुत ध्यान से सुनेंगे, बहुत ध्यान से पढ़िएगा। ये गुणनखंड के बारे में आपको शायद एट्थ वगैरह हल्का फुल्का पढ़ाया भी गया है, ठीक है, तो मैं उसको बताने की कोशिश कर रहा हूं, जरा सा भी मिस करेगा तो दिक्कत करेगा, क्योंकि बिना फोर्थ क्वेश्चन के फिफ्थ क्वेश्चन नहीं आएगा। देखो जरा सावधान, अगर कहीं expression x square plus b x plus c की तरह लिखा हो, ठीक है, तो सी के ऐसे टुकड़े करेंगे, टुकड़े करेंगे मतलब ऐसे टुकड़े नहीं करेंगे कि इसको यहां बी से काट देंगे, वो टुकड़े नहीं होता है। टुकड़े का मतलब जिसका मल्टीप्लाई तो सी हो, लेकिन प्लस माइनस करने के बाद बी आ जाए। पहली चीज, अगर सी प्लस में है तो प्लस करने के बाद बी आ जाए, सी माइनस में है तो माइनस करने के बाद बी आ जाए। और अगर एक्स स्क्वायर साथ ए लिखा है तो ए और सी का मल्टीप्लाई करेंगे, जो वैल्यू आएगी, अगर ये प्लस में आता है तो प्लस करने पर बी आना चाहिए और माइनस में आता है तो माइनस करने पर बी आना चाहिए, तब उसको फैक्टर करेंगे। तो इस थर्ड क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन के दो तीन क्वेश्चन इसी पर बेस्ड हैं, बहुत सावधानी से देखिएगा, क्योंकि बिना फोर्थ क्वेश्चन आए फिफ्थ में एक स्टेप तो शेषफल प्रमेय का है, रेस्ट फोर्थ लगेगा। देखो फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, फोर्थ का फर्स्ट पार्ट देखिए कह रहा है कि इसके फैक्टर करो। लिखता हूं twelve x square, twelve x square minus seven x plus one. अभी हमने क्या बताया कि भाई a x square plus b x plus c, ऐसे ही तो लिखा हुआ है ना, ये एक्स स्क्वायर साथ देखिए ट्वेल्व लिखा हुआ है, तो हमने क्या कहा ट्वेल्व इंटू वन करिए, यहां किनारे करेंगे आप, ट्वेल्व इंटू वन करेंगे तो क्या आएगा ट्वेल्व, ये दोनों प्लस में है और यहां लिखा है सेवन, तो इसके ऐसे टुकड़े करो जिनको प्लस करने पर सेवन आए। तो आप कहेंगे साहब फोर प्लस थ्री कर दें या फोर इंटू थ्री अगर कर दें तो ट्वेल्व आएगा, और फोर प्लस थ्री कर दें तो सेवन आएगा। तो इस सेवन की जगह, केवल सेवन की मैं बात कर रहा हूं ना, तो मैं माइनस की बात कर रहा हूं ना एक्स की बात कर रहा हूं, सेवन को क्या लिखेंगे फोर प्लस थ्री, तो क्या हो जाएगा ट्वेल्व एक्स स्क्वायर माइनस सेवन को लिखेंगे four plus three into x plus one. अब देखिए प्लस माइनस की गलती ना हो उसके लिए एक स्टेप बढ़ाइए, सुनिए ध्यान से, आप x को अंदर ले जाओ लेकिन माइनस को अंदर मत ले जाना, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्वेल्व एक्स स्क्वायर माइनस ये जाएगा four x plus three x plus one, ये अलग है, इसको अलग कर दीजिएगा।
अब इस माइनस को अंदर ले जाओ तो आएगा twelve x square minus four x minus three x plus one. जो माइनस अंदर जाएगा तो माइनस इसके साइन को चेंज कर देगा। देखिए अब के चार स्टेप हो गए। अब इन दो स्टेप को अरेंज करो। देखिए यहाँ ट्वेल्व है, यहाँ फोर है तो फोर कॉमन होगा। यहाँ x की पावर टू है, यहाँ x पावर वन है तो x पावर वन कॉमन होगा। यहाँ क्या बचेगा, थ्री एक्स माइनस वन। आगे जो भी कॉमन लेंगे ब्रैकेट में थ्री एक्स माइनस वन ही बचना चाहिए, ही लगा हुआ उसमें। देखो यहाँ माइनस का थ्री एक्स है, हमको प्लस का थ्री एक्स चाहिए तो हम माइनस का वन कॉमन ले लेंगे तो आएगा थ्री एक्स माइनस वन। अब देखिए अभी कितने स्टेप है, दो स्टेप। ये three x minus one common है तो अब कॉमन क्या लेंगे हम, थ्री एक्स माइनस वन, क्या बचेगा, फोर एक्स माइनस वन। इस प्रकार से ये पहला क्वेश्चन होगा। थोड़ा टेक्निकल है, हल्का सा सोचना पड़ेगा आपको, प्लस माइनस की गलती नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अलजेब्रा में प्लस माइनस की गलती बहुत बड़ी गलती होती है, क्योंकि कहा जाता है algebra is the mathematics of sign. जो अलजेब्रा होती है वो साइन की मैथमेटिक्स होती है, प्लस माइनस पे ही पूरी गवर्न होती है, इसलिए ध्यान से करिएगा। इसका सेकेंड पार्ट देखिए, देखिए two x square plus seven x plus three, two x square plus seven x plus three. हमने क्या कहा, थ्री और टू का मल्टीप्लाई करो। मैंने थ्री और टू का मल्टीप्लाई किया और आ गया सिक्स। सिक्स के, और ये दोनों प्लस में है तो मल्टीप्लाई भी प्लस में आया। हम साइन यहां लिखेंगे नहीं, लेकिन दिमाग में रखेंगे, दोनों प्लस में है तो प्लस में मल्टीप्लाई आएगा। सिक्स के ऐसे टुकड़े करो जिनको प्लस करने पर सेवन आ जाए, तो आप कहेंगे सिक्स इंटू वन ये सिक्स होता है और सिक्स प्लस वन सेवन होता है, तो सेवन को हम क्या लिखेंगे, सिक्स प्लस वन, इस सेवन को, तो क्या हो जाएगा ये, ये हो जाएगा two x square plus six plus one x plus three. X को अंदर ले जाओ, प्लस को अंदर ले जाओ, अब साइन मिस्टेक न करिएगा, plus six x plus x plus three, चार स्टेप हो गए। इन दो को देखिए कॉमन क्या दिख रहा है, आप कहेंगे भाई टू एक्स कॉमन दिख रहा है, यहाँ क्या बचेगा एक्स प्लस थ्री, और यहाँ पर वन कॉमन दिख रहा है, क्या बचेगा एक्स प्लस थ्री। अब आप कॉमन क्या लेंगे, एक्स प्लस थ्री, तो क्या बचेगा टू एक्स प्लस वन। इस प्रकार से ये आपका थर्ड पार्ट हो गया, सेकेंड पार्ट हो गया, सॉरी थर्ड पार्ट आप अपने आप देख ही लीजिए। थर्ड पार्ट देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है six x square plus five x minus six, six x square plus five x minus six, six six या थर्टी सिक्स आया। अब ध्यान रखिए ये निगेटिव है, ये पॉजिटिव है, तो मल्टीप्लाई एक्चुअल में निगेटिव आया, ठीक है, मन में रखेंगे उसको। थर्टी सिक्स के ऐसे टुकड़े करिए जिनको माइनस करने पर फाइव आए, तो कितना आएगा, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स होता है, और नाइन माइनस फोर करेंगे तो फाइव आएगा। तो इस फाइव जी क्या लिखेंगे हम, नाइन माइनस फोर, तो ये क्या हो जाएगा six x square plus nine minus four into x minus six. X को अंदर ले जाओ और प्लस को अंदर ले जाओ। अब अब हम स्टेप बढ़ा नहीं रहे, हम डायरेक्ट लिख रहे हैं, तो आएगा six x square plus nine x minus four x minus six. देखो अगर इन दोनों स्टेप को देखें तो यहां नंबर है सिक्स, यहां नंबर है नाइन, तो इसमें से कॉमन लेंगे थ्री एक्स, तो यहां क्या बचेगा टू एक्स प्लस थ्री। यहां क्या लेंगे, एक तो देखिए ये दोनों प्लस में है या दोनों माइनस में है, तो माइनस टू कॉमन ले लीजिएगा तो आएगा टू एक्स प्लस थ्री, तो यहां से क्या कॉमन आएगा टू एक्स प्लस थ्री और बचेगा क्या थ्री एक्स माइनस टू। तो ये आपका थर्ड पार्ट हो गया। फोर्थ पार्ट भाई पक्की बात मैं नहीं बताऊंगा, अपने आप करिएगा। अब फिफ्थ क्वेश्चन जो कि टेक्निकल क्वेश्चन है, टफ क्वेश्चन है, अलग मेथड है, सावधान ध्यान से समझिएगा। गुणनखंड का यूज करना है, फैक्टर थ्योरम का करना है और आपको इसके गुणनखंड करने हैं। देखिए सावधान बहुत ध्यान से करिएगा, ये सबसे टफ माना जाता है Remainder Theorem, ठीक है। चूंकि यहां फैक्टर भी करना है, डिवाइड भी करना है और बहुत कुछ इसमें काम करना है। जरा देखिएगा क्या है लफड़ा इसमें। देखिए फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है गुणनखंड करो। आपसे ये लिख के नहीं कहेंगे कि आपका मेथड क्या लगाएंगे, अब हो सकता है यहां लिख दे Remainder Theorem, नहीं लिखेंगे, बड़े क्लास में आपको चेक करना पड़ेगा कि इसमें कौन सी थ्योरम लगेगी। देखिए फिफ्थ क्वेश्चन का पहला पार्ट बहुत ध्यान से समझिएगा, मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। इसका नाम दे दिया मैंने पीएक्स, कोई नाम मत दो, नाम मत दीजिए कुछ। ये है आपका x cube minus two x square minus x plus two. वैसे तो इसके फैक्टर डायरेक्ट हो रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, चार स्टेप है, दो दो में हम कॉमन ले लेंगे, लेकिन हम वो मेथड नहीं लगाएंगे, हम शेषफल प्रमेय का इस्तेमाल करने जा रहे हैं। देखो ध्यान से, ये Remainder Theorem अब यूज होने जा रही है। ये नंबर आपके पास टू है, ठीक है, टू के टुकड़े होते हैं, टू के फैक्टर एक तो वन होता है, एक होता है टू, ठीक है। एक बार यहां वन रख के देखो, इसको एक्सप्रेशन वन रख दे दो, ठीक, इसमें वन रख के देखो, अगर ये जीरो आ रहा है, नहीं आ रहा है तो माइनस वन रख के देखो, हो सकता है जीरो आ जाए, नहीं आ रहा है तो टू रख के देखो, हो सकता है जीरो आ जाए, नहीं आ रहा तो माइनस टू रख के देखो, किसी एक में जीरो आ ही जाएगा, ठीक है। तो आप ये रफ में भी कर सकते हैं, आप वन रख के देखो, पुटिंग रखने पर x is equal to one in one, x is equal to one आप लिखेंगे बहुपद एक में x बराबर वन रखने पर, हिंदी में लिख सकते हैं बहुपद एक में x is equal to one रखने पर, इसको रख दीजिए, ठीक है, रखो यहां पर, ये क्या हो जाएगा, one cube minus two into one square minus one plus two, रख दिया आपने, नहीं तो आएगा one minus two minus one plus two, value क्या आ गई, जीरो, ये जीरो आ गया। अब देखिए ध्यान से, जीरो आने का मतलब क्या होता है, अभी इसके पहले हम बता चुके हैं, अगर आप x को वन रख रहे हो, इसकी वैल्यू जीरो आ रही है, तो इसका मतलब ये हुआ so x minus one is one of the factor of expression one. यही तो आप बात जानते हैं, आपको याद होगा इससे पहले वाले क्वेश्चन क्या बताया गया था कि अगर आप x minus one से डिवाइड कर रहे थे और भाग कर रहे थे और आपको उसका फैक्टर बताना था, तो आप क्या कर रहे थे, x minus one को जीरो कर रहे थे, x इक्वल टू वन रख रहे थे, और वो जो निकलता था वो रिमाइंडर था, वो जीरो आ रहा था। तो एक फैक्टर तो मिल गया, ये डिग्री है थ्री, तीन फैक्टर होंगे। अदर फैक्टर के दो तरीके, एक बार माइनस वन रख के देख लो, टू रख के देख लो, माइनस टू रख के देख लो, तो बहुत लंबा प्रोसेस होगा। तो इसके लिए अब क्या करते हैं, आप लिखेंगे अतः x माइनस वन बहुपद एक का गुणनखंड है, यह सब में लिखा जाएगा, इसलिए हम बार बार इसको नहीं लिखेंगे, इसमें एक की लैंग्वेज समझ लीजिएगा, यह हिंदी में लिखा जाएगा, ठीक है। अब देखिए अदर फैक्टर के लिए हम क्या करते हैं, for other factors, for other factors, अन्य गुणनखंडों के लिए, अन्य गुणनखंडों हेतु, लैंग्वेज इस क्वेश्चन में पकड़ लीजिएगा, लैंग्वेज नहीं बार बार लिखी जाएगी। देखो अन्य फैक्टर के लिए करते क्या है समझिएगा, इसको आप x माइनस वन से भाग कर दो, यानी आप x cube minus two x square minus x plus two को डिवाइड कर दीजिए x माइनस वन से, एक फैक्टर मिल चुका है, डिवाइड करना आपको आना चाहिए, ठीक है। यहां लिखेंगे ऊपर डिवाइड करके जो लिखिए आंसर। देखो मुझे x क्यूब काटना है, कितने बार ले जाओगे, जितने बार भी ले जाओगे x से मल्टीप्लाई करोगे तो आप कितने बार ले जाओगे, एक्स स्क्वायर बार ले जाओगे, इसका इससे मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा एक्स क्यूब माइनस का एक्स स्क्वायर। अब दोनों को माइनस करोगे, माइनस प्लस ये कट गया, माइनस का टू एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स स्क्वायर, तो ये माइनस का एक्स स्क्वायर आएगा, माइनस का एक्स आएगा, प्लस का टू आएगा। अब आपको माइनस एक्स स्क्वायर काटना है तो कितने बार ले जाओगे, माइनस का एक्स बार ले जाओगे, इसका मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स, फिर साइन चेंज करोगे प्लस माइनस कट जाएगा, माइनस का एक्स माइनस का एक्स माइनस का टू एक्स प्लस टू, फिर कितने वाले जाओगे, माइनस का टू वाले जाओगे तो आएगा माइनस का टू एक्स प्लस का टू, फिर साइन चेंज करोगे और ये वैल्यू आ गई जीरो।
तो एक फैक्टर ये हो गया और एक फैक्टर ये हो गया, दो फैक्टर आपको आ गए। जैसे मान लिया सिक्स को आप टू से डिवाइड करते हो, टू थ्री जा सिक्स, रिमाइंडर जीरो हो गया, तो एक फैक्टर टू होगा और एक फैक्टर थ्री होगा। तो आप लिखेंगे ये तो एक फैक्टर हो गया, सो फैक्टर्स विल बी, लेंदी है ध्यान रखिएगा, टफ तो नहीं कहेंगे, लेंदी कह सकते हैं हम। So factors will be, so factors will be, अतः गुणनखंड होंगे, क्या होंगे, एक x माइनस वन होगा और एक x square minus x minus two होगा। अभी काम रुका नहीं है, इस ब्रैकेट को देखिए, अभी इसके पहले हम बता चुके हैं, ये माइनस का टू है और एक्स स्क्वायर साथ वन लिखा है, टू के ऐसे टुकड़े करो, यहां देखिए वन एक्स लिखा हुआ है, तो टू के ऐसे टुकड़े करो जिनको माइनस करने पर वन आ जाए, तो टू वन जा टू, दो एक कम दो और दो माइनस वन वन होता है। तो देखिए क्या करेंगे, एक फैक्टर तो ये हमारे पास पहले से था, इसमें क्या करेंगे देखिए एक्स स्क्वायर माइनस, ये जो वन एक्स है ना, इसको टू माइनस वन लिख दीजिए, कोई दिक्कत। अब ब्रैकेट खोलिएगा, एक्स अंदर ले जाओ और माइनस को अंदर ले जाओ, तो ये हो जाएगा एक्स माइनस वन, ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स प्लस का एक्स माइनस का टू, ये एक्स माइनस वन, यहां से एक्स का वन, एक्स माइनस टू, और यहां प्लस का वन का वन, एक्स माइनस टू, यहां आपको दिख रहा है एक्स माइनस टू कॉमन है, तो आप क्या करेंगे एक्स माइनस वन, यहां से एक्स माइनस टू कॉमन, यहां से एक्स प्लस वन बचेगा। तो ये आपके फैक्टर्स होंगे। ये remainder Theorem होती है, ये शेषफल प्रमेय होती है, ठीक है। क्योंकि आपने शेषफल निकाला पहले ना, रिमाइंडर निकाला ना, इसलिए इसको मेथड को कहा जाता है। एक आध क्वेश्चन और देख लेते हैं, टफ है वो हम इजी नहीं कहेंगे, मेथड है, डिवाइड करना आपको आना चाहिए, ये जरूरी है, ठीक है। इसके दो मेथड होते हैं remainder Theorem, एक और तरीका भी डिवाइड करने का नहीं भी आप करेंगे तो उससे भी हो जाएगा, लेकिन एक मेथड जानिए, ठीक है। अब देखिए इसके बाद मैं सेकेंड पार्ट लेके चलता हूं, थर्ड फिफ्थ का सेकेंड पार्ट। लैंग्वेज सेम रहेगी, लैंग्वेज बाबा चेंज नहीं करेंगे। यह है x cube minus three x square, x cube minus three x square minus nine x minus five, minus nine x minus five. जरा देखिए ध्यान से, ये फाइव है, पांच, पांच के फैक्टर्स कौन कौन से होते हैं, यानी पांच किस किस से भाग हो जाता है, डिवाइड हो जाता है। पांच वन से हो जाता है तो वन इसका फैक्टर हुआ, और पांच पांच से होता है और किसी से होता नहीं। तो या तो वन यहां रख के देखो, या तो माइनस वन रख के देखो, या फाइव रख के देखो, या माइनस फाइव, तो चार ही, दो ही चार ही वैल्यू होंगी। ये रफ में करके देख लो। तो अगर वन रखते हो तो तीन नेगेटिव है, ये जीरो नहीं होगा। तो हम क्या करेंगे, हम पुट करेंगे, putting x is equal to minus one in one. ये पहला जो एक्सप्रेशन है इसमें x को हम माइनस वन रख देते हैं। हम चूंकि पहले से रफ में रख करके चेक कर लेंगे कि किसमें जीरो आ रहा है। जब माइनस वन रखोगे तो माइनस वन की power three minus three into minus one to power two minus nine into minus one minus का फाइव। सो खोलेंगे तो आएगा माइनस का वन, ये प्लस का वन होगा तो माइनस का थ्री प्लस का नाइन माइनस का फाइव। देखिए फाइव थ्री एट माइनस का वन, तो ये माइनस का नाइन प्लस का नाइन, देखो जीरो आ गया। जीरो ये क्या देता है, एक्चुअली में रिमाइंडर देता है, शेषफल देता है ना। और जीरो आना क्या सिद्ध करता है कि इस, इस माइनस वन को इधर लेके आओ, x plus one. So x plus one, so x plus one is one of the factor, one of the factor. अतः x plus वन इसका एक गुणनखंड है। ये लैंग्वेज लिख चुके हैं पहले, इसलिए आप कर लेंगे। अब अदर फैक्टर के लिए क्या करेंगे, for other factors, other factors के लिए, अन्य गुणनखंड के लिए क्या करेंगे आप, हमने क्या कहा था, इसको आप x प्लस वन से भाग कर दो, करिए आप भाग, ये अलग है। x प्लस वन से डिवाइड करिए किसको, x cube minus three x square minus nine x minus five. देखिए जितनी बार लिखेंगे ऊपर लिखेंगे आप, तो हम इसको रब कर लेते हैं जिससे जगह हमारे पास हो जाए। लिख तो लिया है आपने, देखिए ध्यान से। सबसे पहले आपको एक्स क्यूब को काटना है, कितने बार ले जाओगे यहाँ पर, एक्स स्क्वायर बार ले जाओगे। एक्स स्क्वायर का एक्स से मल्टीप्लाई करो तो एक्स क्यूब आएगा और प्लस का एक्स स्क्वायर आएगा। फिर दोनों के साइन चेंज करते हैं, माइनस माइनस एक कट जाएगा, माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का वन एक्स स्क्वायर, ये आएगा माइनस का फोर एक्स स्क्वायर माइनस का नाइन एक्स माइनस का फाइव। देखिए ये जो डिवाइड का कैलकुलेशन है ये आप जानते हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा हम उसमें नहीं बता रहे हैं। देखिए माइनस का फोर एक्स स्क्वायर काटना है तो कितने वाले जाओगे, माइनस का फोर एक्स वाले जाओगे, इसका मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा माइनस का फोर एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स।
फिर साइन चेंज होंगे, ये प्लस ये प्लस ये कट जाएगा, ये आएगा माइनस का फाइव एक्स माइनस का फाइव, फिर आप माइनस फाइव बार ले जाओगे तो आएगा माइनस का फाइव एक्स माइनस का फाइव, फिर साइन चेंज करोगे तो ये कट के जीरो आएगा। तो एक फैक्टर ये हो गया और एक फैक्टर ये आ गया, ठीक है। फिर क्या लिखेंगे, जैसा पहले वाले क्वेश्चन लिखा है, सो फैक्टर्स विल बी, अतः गुणनखंड होंगे, सो फैक्टर्स विल बी, गुणनखंड होंगे कौन कौन से होंगे, एक x प्लस वन होगा और एक एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स माइनस का फाइव होगा। ये अभी हम बता चुके हैं। ये माइनस का फाइव है तो पांच के ऐसे टुकड़े करिए जिनको माइनस करने पर फोर आ जाए, तो पांच कम पांच, फाइव वन जब फाइव, फाइव बाई वन फोर। तो यहां हम क्या करेंगे, इसको नहीं छेड़ेंगे, यहां क्या लिखेंगे, एक्स स्क्वायर माइनस, यह आएगा five minus one x minus का फाइव, एक्स प्लस वन, ये तो लिखा ही रहेगा, इसमें x को अंदर ले जाओ, माइनस को अंदर ले जाओ, माइनस अंदर जाएगा तो साइन चेंज करता हुआ जाएगा, तो आएगा एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव एक्स प्लस का एक्स माइनस का फाइव, एक्स प्लस वन, यहां से x कॉमन, यहां बचेगा एक्स माइनस फाइव, यहां से प्लस वन कॉमन, यहां बचेगा एक्स माइनस फाइव, यहां से एक्स माइनस फाइव कॉमन है तो x plus one, x minus five and x plus one. चाहो तो इसको एक्स प्लस वन का स्क्वायर लिख दो या यहीं पे छोड़ दो। तो ये आपका सेकेंड पार्ट है। थर्ड पार्ट आप अपने आप करिएगा। एक पार्ट और हम आपको बताते हैं, फोर्थ पार्ट। अब आप कहेंगे थर्ड पार्ट में बहुत बड़ी वैल्यू है, कोई दिक्कत नहीं है, फोर्थ अपने आप कर लीजिएगा, थर्ड मैं बता देता हूं। देखिए थर्ड पार्ट देखिएगा, तरीका आपको मालूम होना चाहिए, और जब बड़े क्लास में आप पहुंचेंगे तो वहां पर ये फैक्टर थ्योरम तो एज ए चैप्टर नहीं है, लेकिन कई जगह इसका इस्तेमाल किया गया है। तब टीचर आपसे कहते हैं कि आपने छोटे क्लास में पढ़ा होगा इसलिए आप अपने आप करें। वहां पर आपको दिक्कत आती है क्योंकि आप इसमें लगा नहीं पाते हैं इसको, इसलिए बहुत ध्यान से इसको करिएगा। देखिए थर्ड पार्ट देखिए, एक्सप्रेशन है आपका x cube plus thirteen x square, x cube plus thirteen x square plus thirty two x plus thirty two x plus twenty. सबसे पहले देखिए ट्वेंटी के टुकड़े one two four five ten twenty, ठीक है। वन से स्टार्ट करते हैं। प्लस की वैल्यू रखने से जीरो हो नहीं सकता क्योंकि सब साइन प्लस में है, तो एक्स को माइनस में रख देते हैं, रफ में रख के देख लेंगे। Putting x is equal to minus one रखो यहाँ पर, तो आएगा माइनस वन की power three plus thirteen into minus one to power two plus thirty two into minus one plus twenty. Hindi में हम एक क्वेश्चन में लिख दिया है, वो लैंग्वेज आप सब में लिखेंगे, x माइनस वन एक्स बराबर माइनस वन रखने पर, ठीक है। तो ये आएगा माइनस का वन प्लस का थर्टीन माइनस का थर्टी टू प्लस का ट्वेंटी। देखो प्लस का ट्वेंटी और प्लस का थर्टीन, तो प्लस का थर्टी थ्री और minus one minus thirty two minus का thirty three, thirty three sorry ये जीरो आ गया। So x plus one is one of the factor, is one of the factor, एक इसका फैक्टर होगा। अतः हिंदी में क्या लिखेंगे, अतः x प्लस वन इसका, इसका मतलब जो बहुपद का एक गुणनखंड है, एक गुणनखंड है, एक तो निकल आया। फॉर अदर फैक्टर्स, अन्य गुणनखंड के लिए क्या करेंगे, फॉर अदर फैक्टर्स, अन्य गुणनखंड के लिए देखो क्या करते हैं, इसको हमें हमने बताया कि आपको x प्लस वन से भाग करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा, कर दीजिए x cube plus thirteen x square plus thirty two x plus twenty को आपको डिवाइड करना है x प्लस वन से। देखो ये ऊपर लिखेंगे डिवाइड करके जो आएगा, इसको रब कर देते हैं। देखिए सबसे पहले एक्स क्यूब को काटना है, कितने बार ले जाओगे, एक्स स्क्वायर बार ले जाओगे, तो ये क्या आ जाएगा x cube plus x square, यहाँ साइन चेंज करो, माइनस माइनस से कट गया, ये क्या आएगा बारह x square plus thirty two x plus twenty. अब आपको बारह एक्स स्क्वायर काटना है तो प्लस का ट्वेल्व एक्स बार ले जाओगे, इसका मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा twelve x square plus twelve x, फिर माइनस माइनस करोगे साइन चेंज हो जाएंगे, कट जाएगा, ये कितना आएगा ट्वेंटी एक्स प्लस ट्वेंटी, और फिर कितने वाले जाओगे, ट्वेंटी वाले जाओगे तो आएगा ट्वेंटी एक्स प्लस ट्वेंटी, फिर साइन चेंज करोगे ये कट के जीरो आ गया, ठीक। तो एक फैक्टर आपका क्या हो गया ये, और एक फैक्टर आपका हो गया जो ऊपर लिखा हुआ, तो आप लिखेंगे तो सो फैक्टर्स विल बी, अतः गुणनखंड होंगे, सो फैक्टर्स विल बी, अतः गुणनखंड कौन कौन से होंगे, एक तो x प्लस वन होगा और एक होगा आपका x square plus twelve x plus twenty. ये तरीका हमने बताया ट्वेंटी प्लस में है, ट्वेंटी के ऐसे टुकड़े जिनको प्लस करने पर बारह आ जाए, दस दूनी तीस, टेन टू जा ट्वेंटी, टेन प्लस टू, यहाँ टेन प्लस टू कर दूँ तो एक तो फैक्टर आपका लिखा ही हुआ है, इसको लिखेंगे हम ट्वेल्व को लिखेंगे ten plus two into x plus twenty, X plus one, bracket खोलेंगे, प्लस अंदर जाएगा, एक्स अंदर जाएगा, तो आएगा x square plus ten x plus two x plus twenty, ये आएगा एक्स प्लस वन, इसमें से एक्स कॉमन, यहाँ पर आएगा x plus ten plus two common, x plus ten, तो फैक्टर क्या होंगे, एक एक्स प्लस वन है, एक एक्स प्लस टेन निकालेंगे, यहाँ बचेगा एक्स प्लस टू। ये आपका थर्ड पार्ट है, फोर्थ पार्ट अपने आप करिएगा। इस प्रकार से 2.4 खत्म हुई। नेक्स्ट टर्म, नेक्स्ट एक्सरसाइज, फिर मैं बता दूं, पिछले वीडियो में मैंने बताया था 2.4 आपके सिलेबस में नहीं है, वो गलती से पता नहीं कैसे बोल गया था। Okay, thank you.